मुझे देखर आप यही सोच रहे ना, इतनी बड़ी बड़ी आँखे, आखिर अब कौन से सस्पेंसे पर्दा हटाने वाली हो? आज हम खोलने वाले हैं काली मा के सस्पेंसे पर्दा, मिलवाने वाले हैं आपको टीवी की एकदम नई काली मा से, एकदम चेहरे पर गुसा, आँखों में अंगारे, और अब आ रही है आप से मिलने के लिए टीवी की ब्रैंड न्यू काली मा, कैसे लिया है इनोंने एक में नजर आएंगी, यह आपको दिखाएंगे, द्रिष्टी गडा कर देखिये, क्योंकि उसके बाद दिव्वे द्रिष्टी की पारुल, यानि की एश के साथ हम लेकर चलने वाले हैं आपको, इस एकदम ऑपोजिट, हैपनेंग, हाट, डे आउट पर. यह है टीवी की नई भद्र काली, आज काली मा के इस लुक की पूरी तस्वीर बया होगी. कौन बनी काली मा ये भी बताएंगे, लेकिन उसे पहले आपको दिखाएंगे कि काली मा बनने के लिए कितनी हुई मेहनत, सबसे पहले सजाई गई आँखें. आखों के बाद भद्र काली का काला रंग तढ़ाये गया. इसके बाद काली मा को सजाए गया. काली मा का रंग चड़ने के बाद बारी थी गहने और इस माला की. अब काली मा अपने रूप में आ चुकी थी तो थोड़ा पोस देना भी तो बनता है. तो फाइनली ये मेरा लुक है आज के शूट का और ये काली माता का रूप है. इसके अंदर मैं शूट करने वाली हूँ आज. काली मात तैयार हैं. तो चलिए सस्पेंस से भी परदा उठा देते हैं कि आखर ये हैं कौन? वेल ये हैं रिशीना कधारी जो तेनाली रामा में बनी हैं मा काली. राजा विक्रमादित्ते के सिंगासन के प्रकूप से जब विजय नगर पर संकट आया तो तेनाली रामा भी कुछ न कर पाया. और अब तेनाली रामा को रास्ता दिखाने आई काली मा. चलिए शूट की तो बात हो गई. अब जरह ये बताईए रिशीना जी क्या आपको भद्रकाली बनने में कितना वक्त लगा? भद्रकाली, कृपाली नी बनने में मुझे अट लिस्ट दो घंटे लग गए, अल्मोस्ट पूरा गेट अप करने में. एक तो मेरा मेकप आटिस जो है सूर्यकान वो इतना धहरे रखके मेरा मेकप करता है कि पूचे मत और उससे जादा धहरे मैं रखती हूँ क्योंकि मुझे बैडे रहना पड़ता है लेकिन अट इस रहली प्रस्टेटिटिंग के साथ में उसने मेरा मेकप किया है, आप एक अच्छा लगता है एक कालर, आप इन दिस रिल्ली नाइस और मुझे बहुता है इस अच्छा अच्छा लगता है को बिजआर मुद्ग देखा देते हैं, रियल लाइफ भी और रिल लाइफ भी Bureau Report, India TV